तो फाइनली महिंद्रा की XUV 300 का facelift इंडिया में लॉन्च होने जा रहा है एंड महिंद्रा ने इसके इंटीरियर एक्सटीरियर के साथ साथ इसके नाम को भी चेंज कर दिया है। एंड महिंद्रा इसके एक दो teaser भी रिलीज कर चुकी है एंड इसके कुछ डीलरशिप पे इसकी बुकिंग भी स्टार्ट हो गई है। तो आज की इस वीडियो में मैं इसी महिंद्रा की अपकमिंग XUV 300 के facelift, जिसका नाम अब XUV 3XO है, उसके बारे में आपसे बात करने वाला हूं और जो भी डिटेल्स अवेलेबल है वो शेयर करूंगा। तो स्वागत है आप सभी का चैनल पे और इस एक और नए वीडियो में। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बस सिर्फ एक चीज कहूंगा कि भाई वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो बस एक लाइक का अगर बटन दबा दोगे तो बहुत मेहरबानी होगी, मोटिवेशन मिलता है। अगर वीडियो नहीं पसंद आ रहा तो एटलीस्ट डिसलाइक का ही बटन दबा दो, ताकि उससे मुझे फीडबैक मिल जाए कि मुझे और काम करने की जरूरत है। तो सबसे पहली चीज, जैसा कि मैंने कहा कि महिंद्रा ने इसका नाम बदल दिया है एंड अब ये XUV 300 नहीं बल्कि XUV 3XO कहलाएगी। एंड दूसरी चीज, महिंद्रा इसको आने वाली 29 अप्रैल को ग्लोबली अनवील करने वाली है। एंड जैसा मैंने कहा कि कुछ डीलरशिप ने इसकी बुकिंग भी ओपन कर दी है एंड कुछ डीलर्स इस अपकमिंग महिंद्रा की XUV 3XO की बुकिंग कर रहे हैं इक्कीस हजार रुपए लेकर के, बट ये बुकिंग अनऑफिशियल है, अभी ऑफिशियल बुकिंग ओपन नहीं हुई है। तो आप अपने सिटी में चेक कर सकते हो कि आपका डीलर इसकी अनऑफिशियल बुकिंग ले रहा है या नहीं, और अगर आप ऑलरेडी बुक करा चुके हो तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताना कि आपने किस शहर में कराई है। एंड अब अगर बात करूं इस XUV 3XO की कि यहाँ पे हमारे को कितना चेंज दिखने वाला है इसके इंटीरियर में, इसके एक्सटीरियर में, इसके फीचर लिस्ट में, ताकि आप डिसाइड करवाओ कि आपको वाकई इसका वेट करना चाहिए या इसकी बुकिंग करानी चाहिए या नहीं। जैसा कि ऑलरेडी वो एक दो teaser ड्रॉप कर चुकी है एंड उस teaser को ही अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे एकदम फ्रेश एंड आइडेंटिकल डिजाइन देखने को मिलेगा। इसके फ्रंट में हमको एकदम नया फेस यानी बेसिकली रिवाइज बम्पर ऑफर किया जा रहा है with sleeker grille and inverted C shaped LED DRLs। साथ ही यहाँ पे हमारे को dual barrel LED projector headlamps offer किए जा रहे हैं with a tweaked bumper. And rear में भी हमको एलईडी कनेक्टेड टेल लाइट्स मिल जाती हैं with a revised bumper. And इसी एलईडी बार के नीचे आपको महिंद्रा का न्यू ट्विन पीक लोगो देखने को मिल जाएगा एंड ठीक उसी के नीचे आपको इस XUV 3XO की बैजिंग भी मिल जाएगी। एंड इन मेजर चेंजेस के अलावा यहाँ पे हमारे को एकदम फ्रेश अलॉय व्हील्स मिलने वाले हैं। एंड अब अगर बात करूं इंटीरियर की, तो इंटीरियर में भी यहाँ पे महिंद्रा ने काफी काम किया है और हमको एक मेजर रिवैम्प देखने को मिलने वाला है इस XUV 3XO में। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको एकदम न्यू सेट ऑफ डिजाइन के डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा, पूरा नया लेआउट होगा, चाहे एसी पैनल्स हो गए, सारी चीजें। एंड इन सबके अलावा जो सबसे बड़ी अपडेट है वो ये कि महिंद्रा इसमें काफी नए features ऑफर करने वाली है एंड कुछ तो उसमें सेगमेंट फर्स्ट भी होंगे। जैसे इसमें अब हमारे को panoramic sunroof ऑफर किया जाएगा जो कि इस सेगमेंट की किसी भी गाड़ी में नहीं मिलता है। एंड इसके अलावा अगर कुछ और नए features की बात करूं तो इसमें अब हमको फ्रंट में वेंटिलेटेड सीट्स मिल जाएंगी, 10.25 इंच का touch screen infotainment system and digital instrument cluster मिल जाएगा, 360 डिग्री कैमरा मिल जाएगा, 6 एयरबैग्स मिल जाएंगे, पावर्ड ड्राइवर सीट मिल जाएगी, डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाएगा, वायरलेस चार्जर मिलने वाला है, एम्बिएंट लाइटनिंग मिल जाएगा, न्यू सीट अपॉल्स्ट्री मिल जाएगी एंड लेवल 2 अडास मिलने की उम्मीद है। एंड इसके अलावा it is expected कि महिंद्रा अपने वेरिएंट्स का नाम भी चेंज कर सकती है एंड हमको यहाँ पे कुछ और नए एक्सटीरियर कलर शेड्स भी मिल सकते हैं।
बाकी आप मुझे कमेंट करके बताओ क्या राय है आपकी इस महिंद्रा की XUV 3XO को लेकर के, कमेंट करके जरूर शेयर करना। और अगर बात करूं सेफ्टी की तो मुझे लगता है कि ये भी सेफ्टी में 5 स्टार तो जरूर सिक्योर करेगी। बाकी अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल. फिर मिलेंगे आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।